नमस्कार किसान भाइयों, गाभ की अवस्था में अगर धान पीला पड़ रहा हो समय कौन सा खाद का प्रयोग कर सकते हैं, यह पूरी जानकारी हम इस वीडियो पर आगे देंगे। कौन से खाद का प्रयोग कर सकते हैं आप। धान के गबोट अवस्था या गाभ अवस्था या flowering stage कहा जाता है या दुधिया कहा जाता है, आपके एरिया में क्या कहा जाता है? उस समय जब धान में बालियां आना शुरू होती हैं उसे क्या कहा जाता है आपके एरिया में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर गबोट अवस्था में आपका धान पीला पड़ रहा हो उस समय पर आप धान में भरपूर नमी बनाए रखें। यह विशेष प्रकार से ध्यान दें कि पानी की कमी ना होने पाए। विशेष बातें, अगर पीलापन अगर पानी की कमी से पड़ता है उस समय पर आप उचित मात्रा पे उसमें पानी की पूर्ति करिए। पानी की पूर्ति करने के साथ साथ कोई अच्छा सा टेक्निकल वाला फंजीसाइड का प्रयोग करें। आप अगर अच्छे टेक्निकल वाला फंजीसाइड का प्रयोग करते हैं तो उसमें तीन से चार दिनों में आपके फसल में परिवर्तन देखने को मिल जाएगा। धान का पौधा पहले जैसे गहरे रंग का था वैसा ही हो जाएगा। धान में दूसरा कारण पीला पड़ने का, आपके धान के फसल में पानी की मात्रा की कभी कमी नहीं हुई है और उसके बाद भी पीला पड़ रहा है, आप पोटास का प्रयोग कर सकते हैं जीरो जीरो पचास और उसके साथ में जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग कर सकते हैं और उसके साथ में एक और चीज़ बोरान का प्रयोग कर सकते हैं। दो से तीन किलो यूरिया की मात्रा का प्रयोग कर सकते हैं आप। इन चारों तत्वों का अच्छे से घोल बनाकर इन तत्वों का स्प्रे करवा देना चाहिए पूरे फसल में। स्प्रे करवाने के कुछ दिन बाद आपको रिजल्ट शानदार देखने को मिलेगा। इसमें चार से पाँच दिनों में आपको शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपका पौधा फिर से हरा हो जाएगा। हमने इसमें जीरो जीरो पचास का छिड़काव करवा रहे हैं, वह आपके धान का बालियों को वजनदार बनाएगा और चमकदार बनाएगा। कोई भी दाना खाली नहीं रहेगा, पूरी बालियां भरी रहेंगी, बालियों में खखरा नहीं रहेगा। खखरा का मतलब खाली छिलका जिसे बोला जाता है। हमने जो एनपीके का स्प्रे कर रहे हैं जीरो बावन चौंतीस का, हमारे पौधे के तत्वों की कमी को पूरा करेगा। इस तत्वों की कमी होगी उस तत्व को भी वो पूरा कर देता है। हम बोरान का जो प्रयोग कर रहे हैं, बोरान हमारे पौधे को हरा करने में मदद करता है, दानों को वजनदार बनाता है और चमकदार बनाता है चावलों को। अगर आपके धान की फसल गबोट अवस्था में पीली पड़ रही हो तो यह चारों तत्वों का प्रयोग कर सकते हैं और आपने तत्वों का उपयोग किया है तो आपको कैसा रिजल्ट मिला है किसान। धान का फसल गबोट अवस्था में अगर पीला पड़ जाता है तो बहुत सारे किसान भाई यूरिया का प्रयोग कर देते हैं और बहुत ही ज़्यादा उचित मात्रा में प्रयोग कर देते हैं। ये सही नहीं होता है। गबोट अवस्था में यूरिया का प्रयोग नहीं करना है क्योंकि नाइट्रोजन की मात्रा पौधे के पास में भरपूर मात्रा में उपलब्ध होती है। अगर हम और ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन का प्रयोग करेंगे तो हमारे धान का फसल बहुत ही जल्दी से बढ़वा लेगा और साथ में हरा भी दिखने लगता है, परंतु यह फसल के लिए नुकसानदायक होता है। हमारी वीडियो देख सकते हैं, बनाया हुआ है यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं या नहीं, आप वह वीडियो देख लेंगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी। और हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और कमेंट कर दें। हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद किसान भाइयों।